तो दोस्तों आज हम आपके लिए फिली फिली गुबारे जैसी ऐसी चावल के रूटी लेकर रहे हैं जिसमें हमने कच्छे आलू का इस्तमाल किया है आलू डालने से आपकी ये चावल के रूटी काफी देर तक सौफ्ट रहेगी और खाने में बहुत स्वादिश्ट भी लगेगी इसे के साथ बनाएंगे लाल मिर्च की ऐसे स्वादिश्ट चट्नी जिसे आप एक महिने तक स्टोर करके रख सकते हैं तो चलिए आज की नेरे से भी शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले हमें लेना है दो कच्चे आलू और इसे हमें छिल कर इसके छोटे टुकड़े करने हैं सुबह के बागदोर में आलू को उबालना बहुत ही ज़ादा जिंजट का काम लगता है और समय भी नहीं होता है तब आप ये ट्रिक इस्तिमाल कीजिए और मुझे कमेंड में जरूर बताएं कि आपके लिए ये ट्रिक कितनी ज़ादा यूसफल रही अब इसे हमें मिकसर के जार में डालना है साथ ही हरे मिर्च डालेंगे पानी डाल कर हमें इसे पीस लेना है और बिल्कुल इसका फाइन पेस्ट बना लेना है तो ये देखे दोस्तों पेस्ट बन चुकी है और आलू उबालने का जो जंजट है न वो भी खतम हो चुका है अब हमें लेना है कडाई इसमें डालेंगे हम दो कब पानी और इस रोटी को जादा चिट पिटा और मज़ेदार बनाने के लिए मसाले डालेंगे तो मैंने यापर डाला है चिली फ्लेक्स थोड़ा सहरा दनिया डालेंगे थोड़ी सी फ्रेश मेथि डालेंगे मेथि से इसका टेस्ट और भी ज़दा बढ़ जाता है और मैंने थोड़े से करीपत्ता फाइन चॉप करके डाला है अगर आपको नहीं डालना है तो पेस्ट डाल देना है और इसे अच्छ से मिक्स करना है दोस्तों जैसे इसमें उबाल आएगा तो यह जो आलू की पेस्ट है ना फटा-फट से पग जाएगी और हमारा घंटो का काम मिंटो में हो जाएगा तो यह देखे दोस्तों इसमें उबाल आ चुका है करीबन हमने कुला का तो मैंने यहाप ऑपाट से 2 ला कुप मतलब धाई कर्म का आरटा करें और इसे हमें अच्छ से मिक्स करना है तो तो यहाऔर से अगों आप के के चावल या जादा आपको लग सकता है बस आपको थोड़ा समझना होगा कई बार मुझे कमेंट आते हैं कि हमारा आटा बहुत जादा सॉफ्ट हो गया चिपचिपा हो गया तब इसमें सुखा आटा डालकर उसे अच्छे से सेट कर सकते हैं और अगर यह ड्राय हो जाए तो आप इसमें थोड़ा पानी भी डाल सकते हैं अब देखिए हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है लेकिन हमने गैस की फ्लेम बंद कर दी है आटा डालते ही हमने गैस बंद कर दिया था और इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है अब जैसे यह मिक्स हो जाएगा हमें इसे ढखकर रख वह स्पाथ से 25 को लिया मैंने लसुन की भी है और साथ ही इस चटनी को जakेदार बनानी के लिए हम इसमें डालेंगे साबध डनिय Cum और डालेंगे और ऩोंफ नहीं स्वाथ नमक डालेंगे और इसे पीसना है अगर आपको थोड़ी परिशानी हो आप इसमें निम्बु का रस शिरका या फिर इमली का पल्प भी डाल सकते हैं और अब इसे हमें एक बोल में निकाल लेना है लेकिन ध्यान रहे रखे इसे दरदरा पिसना है फाइन पेस्ट नहीं बनाना है अब इसमें हमें गर्मा गरम तड़ करके को डाल देना है मिर्च के ऊपर यह रेखे रोस्त हमारी स्वादिश चटनी तयार है जिसे आप एक महेने तक फ्रीज में रखकर इसका मजा ले सकते हैं इसे बना कर आप दूर के सफ़र में भी ले जा सकते हैं लेकिन इसके शेल्फ लाइब बढ़ाने के लिए आपको सिरका, निम्बुकारस या इमली का पल्प कुछ न कुछ डालना पड़ेगा तो यह हमारी चटनी तयार है इसे आप किसी एयर टाइट कंडिनर में डालिए और इसका मजा लीजी तो कैसे लगे आज के यह चटनी के रेसिपी जरूर आमें बताईएगा लेकिन हाँ ट्राइ करना मत भुलेगा चले दोस्तों चटनी हमारी बन कर तयार हो चुकी है अब हम आटे को देख लेते ही तो यह देखे दोस्तों आटे ने मतलब इसे के स्टीम में आटब पक चुका है लेकिन यह थोड़ा गरम भी है अच्छे से यह ठंडा नहीं हुआ है जब यह हलका गरम ह तभी आपको इसे मलना है तभी आप अच्छे से मल पाएंगे तो यहाँ पर इसे आपको नीड करने में करीबान 7-8 मिनट लग सकते हैं लेकिन आपके पास फूद प्रोसेसर है तो आप उसमें डाल कर इसे 1-2 मिनट के लिए चलाएंगे तो अच्छे से इसका अटा लग तक जो आटा है उसमें बिल्कुल भी क्रैक्स ना रहे और एक्दम स्मूथ आटा लग कर तियार हो अगर आप अच्छे से महनत करेंगे और अच्छे से आटा लगाएंगे तो आपकी रोटी बिल्कुल फुलिफली बनेगी तो चली आटा लग चुका है इसमें से हमें एक से बिड़ा लेना है और इसके उपर सुखा चावल का अटा लगा कर हमेंसे बेलना है तो दोस्तों बहुत सारे लोग कहते हैं कि हामारे जो चावल की रोटी ना बनाते वक्त तूट जाती है वह वह क्रैक्ड हो जाती है लेकिन आप देख सकते हैं मैं कितने आसानी से इसे रही हूं ना तो यह टूट रही है और नहीं इसमें कोई क्रेक्स आये हैं जितना चाहे आप अलट पलट कर लो बहुत ही अच्छे से यह बनेगी एक साथ मैंने पास से छे रोटी बना कर रख ली है और अब मैं आपको इसे सिक कर दिखाऊंगी तो जो हमने थोड़ी महनत की ह है ना दोस्तों उससे हमारी चावल की रोटी फुली फुली तो बनेगी ही लेकिन बहुत देर तक सौफ भी रहेगी यह देखे दोस्तों गुबारे की तरह फुली है ना बहुत सारे लोग मुझे कहते हैं कि चावल की रोटी ऐसे फुलना इंपॉसिबल है लेकिन उसे पॉ पादिश भी लगती है अगर इस रोटी को आप डायरेक्ट गैस्क पर भी सेकेंगे फुलकी की तरह तब भी यह इसी तरीके से फुली फुली बनेगी यह मेरी गैरेंटी तो कैसे लगी आज की यह नई ट्रीक मुझे कमेंड करके जरूर बताना दोस्तों आपके कमेंड का हमे प्यारे प्यारे कमेंड करते ही यह देखें दोस्तों रोटी कितनी सॉफ्ट है यह भी देख लीजी और इतनी मज़ेदार रोटी खाने में अगर गर्मा गर्म मिल जाए तो इसका तो मज़ा ही अलग होता है बहुत अच्छी बनती है और आलू का टेस्ट इसमें बहुत मज़ेदार इस रोटी को इस चटनी के साथ जरूर बनाईएगा और इसे आप दूर के सफर में भी ले जाएंगे ना तो सफर का मज़ा भी दुगना हो जाएगा क्योंकि यह रोटी काफे देर तक सॉफ्ट ही रहती है तो दोस्तों आज की रसिपे आपको बहुत पसंद आ तब तक के लिए बाबाई दोस्तों